क्या गर्भपात के लिए महिलाओं का विवाहित होना जरूरी है? जब संविधान आपसी सहमति से संबंध बनाने का अधिकार देता है तो गर्भपात कराने का अधिकार क्यों नहीं? हाल ही में दिल्ली High Court ने एक अविवाहित महिला के गर्भपात की याचिका को खारिज कर दिया था। इस फैसले को बदलते हुए Supreme Court ने अविवाहित महिला को 24 सप्ताह के गर्भ को गर्भपात कराने की अनुमति देने का फैसला लिया। आइए जानते हैं क्या था ये पूरा मामला। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है द न्यूज़ 15 में, मैं उसने आपके साथ। दिल्ली High Court 16 जुलाई 2022 को एक अविवाहित महिला के गर्भपात कराने की याचिका को ये कहते हुए खारिज कर दिया कि याचिकाकर्ता अविवाहित है और वह सहमति से गर्भवती हुई है। गर्भ 23 सप्ताह का है और ये medical termination of pregnancy rule 2003 के तहत किसी भी प्रावधान में नहीं आता है। लेकिन Supreme Court ने बीते दिनों महिलाओं के हित में एक बड़ा और ऐतिहासिक फैसला लिया। दिल्ली High Court के इस फैसले को पलटते हुए Supreme Court ने मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ Pregnancy संशोधन अधिनियम 2021 के प्रावधानों का दायरा अविवाहित महिलाओं तक बढ़ाते हुए अविवाहित महिलाओं को 24 सप्ताह के गर्भ को गर्भपात कराने की इजाजत दे दी है और साथ ही एक मेडिकल बोर्ड गठित करने का आदेश दिया है, जो ये देखेगा कि गर्भपात से महिला के जान को कोई खतरा तो नहीं है। जानकारी के मुताबिक इस मामले की याचिकाकर्ता एक लिव इन रिलेशनशिप में थी और सहमति से बने संबंधों से गर्भवती हुई थी। आइए जानते हैं Supreme Court ने इस फैसले पर क्या कहा। Justice DY Chandrachud, justice Suryakant और जस्टिस एस बोपन्ना की तीन सदस्यीय पीठ अपने इस फैसले पर कहा कि इस कानून की व्याख्या केवल विवाहित महिलाओं तक सीमित नहीं रह सकती, क्योंकि ऐसा करने से अविवाहित महिलाओं के साथ भेदभाव होगा। एक अविवाहित महिला को सुरक्षित गर्भपात कराने की इजाजत न देना उसकी निजी अधिकार और आजादी का उल्लंघन होगा। Supreme Court ने कहा कि MTP_Act के संशोधन के जरिए मंशा अविवाहित महिलाओं को भी इसके दायरे में लाने की रही होगी, इसलिए संशोधित कानून में पति की जगह पार्टनर शब्द जोड़ा गया है। कोर्ट ने यह भी कहा कि महिला को इस कानून के तहत मिलने वाले लाभ से केवल इसलिए वंचित नहीं किया जा सकता क्योंकि वो शादीशुदा नहीं है। बच्चे को जन्म देने या न देने की मर्जी महिला को संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत मिले निजी स्वतंत्रता के अधिकार का भी ये अभिन्न हिस्सा है। न्यायालय ने इस बात पर जोर दिया कि अगर महिला को गर्भपात की मंजूरी नहीं दी गई तो ये कानून के उद्देश्य और भावना के विपरीत होगा। मान लीजिए कि आपकी pregnancy के चौथे महीने में कुछ ऐसी स्थिति आ जाए जिसके चलते आपको गर्भपात कराना पड़ जाए, तो क्या कानून आपको इसकी अनुमति देगा? क्या इसके लिए कोई कानून है? जी हाँ, गर्भपात के लिए भी एक कानून बनाया गया है। आइए जानते हैं क्या है गर्भपात कानून। 1971 में medical termination of pregnancy act बनाया गया। इसमें 2021 में संशोधन किया गया और गर्भपात कराने की मान्य अवधि को कुछ विशेष परिस्थितियों के लिए 20 हफ्ते से बढ़ाकर 24 हफ्ते कर दिया गया। पुराने एक्ट में यह प्रावधान था कि अगर किसी महिला को 12 हफ्ते का गर्भ है तो वो डॉक्टर की सलाह लेकर गर्भपात करवा सकती है। वहीं 12 से 20 हफ्ते में गर्भपात कराने के लिए दो डॉक्टरों की सलाह अनिवार्य थी, लेकिन संशोधन कानून में 12 से 20 हफ्ते में गर्भपात कराने के लिए एक डॉक्टर की सलाह लेनी जरूरी बताया है। इसके अलावा अगर भ्रूण 20 से 24 हफ्ते का है तो इसमें कुछ श्रेणी की महिलाओं को दो डॉक्टरों की सलाह लेने के बाद ही इजाजत दी जाएगी। Medical termination of pregnancy act ने गर्भपात कराने के अधिकारों को तीन भागों में बांटा है। पहले चरण में pregnancy के पहले हफ्ते से 20 हफ्ते के दौरान अगर गर्भवती मानसिक रूप से मां बनने को तैयार न हो या फिर गर्भ निरोधक लेने के बाद भी वो काम नहीं करता तो गर्भपात कराया जा सकता है। दूसरे चरण में pregnancy के 20 से 24 हफ्ते के दौरान अगर माँ और बच्चे की हेल्थ पर किसी कारण से कोई बुरा असर पड़ रहा हो तो ही गर्भपात कराया जा सकता है। तीसरा चरण यानी 24 हफ्ते के बाद गर्भपात कराने के लिए कुछ खास वजह में ही अनुमति मिल सकती है। अगर गर्भवती किसी यौन उत्पीड़न का शिकार हुई हो या किसी अपने के साथ भी यौन उत्पीड़न का शिकार हुई हो या फिर गर्भवती का मैरिटल स्टेटस बदल जाए या गर्भवती फिजिकल डिसेबल हो या बच्चे के हेल्थ के बारे में कुछ ऐसा पता चल जाए जिससे बच्चे को पैदा होने के बाद सर्वाइवल में दिक्कत हो या अगर गर्भवती नाबालिग या मानसिक रूप से बीमार हो और गार्जियन हो, इन सारे केसेस में कोर्ट से गर्भपात की अनुमति मिल सकती है। महिला का अविवाहित होना ही बन गया था इस मामले का अहम मुद्दा। आइए जानते हैं अविवाहित महिलाओं के पास गर्भपात के कौन से अधिकार हैं। 2021 में संशोधित एमटीपी कानून कहीं भी केवल पत्नी को गर्भपात का हक नहीं देता है। इस एक्ट में गर्भवती महिला शब्द का इस्तेमाल किया गया है, जिससे साफ है कि महिला के सोशल स्टेटस से कोई फर्क नहीं पड़ता है। संशोधित अधिनियम के सेक्शन तीन के एक्सप्लेनेशन वन में पार्टनर शब्द का इस्तेमाल किया है। इसका यही अर्थ है कि पार्टनर में लिव इन रिश्तों को भी शामिल किया गया है। Supreme Court ने भी इसी का हवाला देकर महिला को गर्भपात की मंजूरी दी। इस रिपोर्ट में बस इतना ही। बाकी ये खबर लिखी है हमारे साथी अदिति पांडे ने। बाकी ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना न भूलें।